हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल job funda club में। दोस्तों आज की जो वैकेंसी मैं कवर कर रही हूँ ये केंद्रीय विद्यालय की वैकेंसी आई है दोस्तों, जैसा कि आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो वैकेंसी आई है इसके आ, केंद्रीय विद्यालय की जितनी भी वैकेंसी आती है दोस्तों सारी चीज़ों की अपडेट मैं आप लोगों को देती रहती हूँ। फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग इसके साइट पर देख रहे हैं, तो पहले मैं आप लोगों को इसका एडवर्टीज़मेंट दिखाऊंगी दोस्तों, उसके बाद इसकी वेबसाइट पर बताऊंगी कि कैसे एडवर्टीज़मेंट को डाउनलोड करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कहां से मिलने वाला है और जो नोटिस है वो किस तरह से डाउनलोड करनी है दोस्तों। तो हम इस वीडियो में इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे, इसके फॉर्म्स को कैसे फिलअप करना है, ये सारी चीज़ों को देखेंगे दोस्तों। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं वैकेंसी आई कहाँ से है। ये देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, केंद्रीय विद्यालय मदापुरा पोस्ट ऑफ कामराज नगर से आई है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए आप लोग देख रहे हैं, तो चलिए हम इसके इसमें देखेंगे सारी चीज़ों को। तो दोस्तों यहाँ पर जो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर है यानी कि पीजीटी में जो सब्जेक्ट्स हैं वो है इंग्लिश है, हिंदी है, मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और बायोलॉजी है दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं स्क्रीन पर। और ये दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें जो सैलरी आप लोगों की मिलने वाली है, remuneration consolidated salary per month, वो twenty twenty seven thousand five hundred रहने वाली दोस्तों। और कंसोलिडेटेड सैलरी मतलब होती है दोस्तों जितनी यहाँ पर मेंशन है उतनी ही आपको इन हैंड मिलेगी फ्रेंड्स। तो जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, तो टू ईयर का मतलब इंटीग्रेटेड पोस्ट ग्रेजुएशन आपने किया हुआ होना चाहिए, मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। और उसके बाद अगर आप पीजीटी हिंदी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप हिंदी और संस्कृत में आपका क्या मतलब ग्रेजुएशन में कोई ग्रेजुएशन लेवल पर आपका हिंदी या संस्कृत हुआ होना चाहिए दोस्तों। और बाकी बीएड की रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, तो बीएड कंपलसरी है। और इसमें जो प्रोफिशिएंसी है टीचिंग की वो हिंदी और इंग्लिश में होनी चाहिए दोस्तों, और कंप्यूटर का नॉलेज यहाँ पर डिज़ायरेबल मांगा गया है। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स जो कंप्यूटर साइंस में है वो भी आप लोग देख लीजिए, उनकी भी सैलरी सत्ताईस हज़ार पाँच सौ मिलने वाली है उनको इन हैंड। यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होने वाली दोस्तों, तो उन्होंने बीई और बीटेक किया होना चाहिए कंप्यूटर साइंस से। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए एमएससी होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में या फिर एमसीए होना चाहिए। और उसके बाद आपने आ, मतलब आपकी जो प्रोफिशिएंसी है वो इंग्लिश और हिंदी में होनी चाहिए टीचिंग की। और दोस्तों टीजीटी संस्कृत के लिए जो पोस्ट आई है देखिए यहाँ पर भी क्या है कि यहाँ पर जो आपकी सैलरी बनेगी वो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास बनेगी दोस्तों। और यहाँ पर देखिए आपने फोर इयर्स का जो इंटीग्रेटेड कोर्स है एनसीईआरटी के द्वारा चलाया गया वो किया है तो भी ठीक है। अगर आपने बैचलर डिग्री की है फिफ्टी परसेंट ऑफ मार्क्स के साथ ये पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट में, तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर भी वही चीज़ है कि आपकी प्रोफिशिएंसी जो है वो हिंदी और इंग्लिश में होनी चाहिए। और टीजीटी में एज अ संस्कृत मतलब थ्री इयर्स का जो संस्कृत का सब्जेक्ट होता है, यानी कि ग्रेजुएशन में जो आपको रहा होगा सब्जेक्ट, उसकी बात यहाँ पर कर रहे हैं दोस्तों। और कंप्यूटर का नॉलेज यहाँ पर डिज़ायरेबल है। उसके बाद वर्क एडुकेशन है दोस्तों, यहाँ पर आपने डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल मतलब या इलेक्ट्रॉनिक्स में किया होना चाहिए। और फिर उसके बाद है क्राफ्ट एक्टिविटीज़ एंड ऑल, ये आप लोग देख लीजिएगा। और इसमें जो सैलरी बनने वाली है आप लोगों की छब्बीस हज़ार दो सौ पचास है दोस्तों। उसके बाद आर्ट एजुकेशन जो है इसमें फाइव इयर्स का recognise diploma in drawing and painting, okay. अगर आप आर्ट एजुकेशन के टीचर के तौर पे जा रहे हो तो आपने फाइव इयर्स का डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए रिकॉग्नाइज उससे, जैसे ड्राइंग है, पेंटिंग है, स्कल्पचर है, ग्राफिक आर्ट्स है और इक्विवेलेंट रिकॉग्नाइज डिग्री, ओके। तो यहाँ पर भी जो आपका डिज़ायरेबल मांगा गया है तो वर्किंग कंप्यूटर नॉलेज एप्लीकेशन जो होती हैं कंप्यूटर्स की, उसका नॉलेज आपको होना चाहिए दोस्तों। और यहाँ पर भी आपकी सैलरी twenty six thousand two fifty आपके हाथ में आने वाली है। फिर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की पोस्ट है दोस्तों, इसमें भी लगभग जैसा कंप्यूटर टीचर के लिए अप्लाई करते हैं सेम वही आ, सारी क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है। इसको आप लोग देखिएगा। इसमें भी बीई बीटेक किया होना चाहिए आपने, या बीसीए या एमसीए या एमएससी कंप्यूटर साइंस में किया है आपने, या फिर MSc electronics with computer science में किया है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद डीईओ यानी कि सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट जो इसमें है प्रो राटा बेसिस, मतलब इसमें जो होगा प्रो रेट बेसिस पे इस पे जो सैलरी मिलने वाली है आप लोगों को। और यहाँ पर आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो थर्टी फाइव पर वर्ड होनी चाहिए इन इंग्लिश में और हिंदी में थर्टी। और कंप्यूटर का नॉलेज यहाँ पर जाहिर सी बात है आपको आना चाहिए। और नॉलेज ऑफ टेली, टेली का भी मतलब जो टेली कोर्स होता है वो भी आपने क्या होना चाहिए, बहुत अच्छे तरीके से आपको इसका नॉलेज होना चाहिए दोस्तों। तो ये मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पर देखिए जो आप लोगों का वॉक इन इंटरव्यू यहाँ पर होने वाला है दोस्तों, मैं आप लोगों को क्लियर कर दूँ। ये चामराज नगर में जो वैकेंसी आई है चामराज नगर, तो यहाँ पर जो वॉक इन इंटरव्यू आपका होने वाला है दोस्तों ये पंद्रह को रहने वाला है, पंद्रह जुलाई जुलाई को। और जो टाइमिंग होने वाला है इंटरव्यू का ये आठ बजे का होने वाला है दोस्तों। और ये विद्यालय प्रीमाइसेस में ही होने वाला है, यानी कि जो इसका एड्रेस है उसी के प्रीमाइसेस में इंटरव्यू होगा। तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि पीजीटी में जो सैलरी वो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है, टीजीटी में छब्बीस हज़ार दो सौ पचास है दोस्तों। और वॉक इन इंटरव्यू पंद्रह जुलाई को होने वाला है और टाइमिंग आठ बजे रहने वाली है दोस्तों। तो अब हम देखेंगे फ्रेंड्स कि इसकी वेबसाइट पे मैंने जो इसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, फिर भी मैं आप लोगों को वेबसाइट पर क्लिक करके ले जाकर बता देती हूँ कि आपको पीडीएफ कहाँ से मिलेगा और आपको एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करनी है। ओके दोस्तों, तो चलिए अब हम साइट पर विजिट करके देखते हैं। जैसे कि दोस्तों देखिए हम साइट पर आ गए हैं। ये देखिए इनका पूरा साइट खुल गया है। इस पर देखिए अनाउंसमेंट के सेक्शन में जब आप जाकर व्यू ऑल करेंगे तो व्यू ऑल करने के बाद देखिए आप लोगों को यहाँ पर दिख गया है। तो जो मैंने आपको पीडीएफ डाउनलोड करके बताया था तो वो ये रहा दोस्तों, detail of educational qualification for contractual teachers interview. तो इसको डाउनलोड करके मैंने आप लोगों को बताया था। उसके बाद एडवर्टीजमेंट अगर आप लोग देखना चाहेंगे तो यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं कि एडवर्टीजमेंट जो आई है, बट वो दोस्तों काफ़ी ब्लरी इमेज है, तो इसलिए मैंने यहाँ का जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का वो आप लोगों को पीडीएफ डाउनलोड करके बताया था, क्योंकि उसमें भी सब्जेक्ट्स मेंशन थे। और यहाँ पर दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म भी देखिए, सबसे पहले आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म दिखाई दे रहा है कि application form for the contractual teachers interview for the academic year 2021 to 2022। तो आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिए। और फ्रेंड्स ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग अप्लाई करिए। और फ्रेंड्स यही कहूँगी कि वैकेंसी अच्छी है तो लास्ट डेट का भी इंतज़ार मत कीजिए। और हाँ, सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जब आप जैसे वॉक इन इंटरव्यू होता है तो आप जाते हैं तो आप अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ जेरोक्स कॉपी भी डॉक्यूमेंट्स की रखा कीजिए। एटलीस्ट टू जेरोक्स कॉपी तो अपने पास कैरी किया कीजिए, क्योंकि क्या होता है फ्रेंड्स, अगर आपका इंटरव्यू अच्छा जाता है तो वो लोग तुरंत कहीं कहीं तुरंत वेरीफाई हो जाता है, मतलब आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो वेरिफिकेशन का प्रोसेस भी तुरंत हो जाता है, तो आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स को भी वेरीफाई कर लेते हैं और उसके साथ साथ जो जेरोक्स कॉपी होती है वो जमा करनी होती है, तो उसके साथ ही जाए दोस्तों। तो ऑल द बेस्ट दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, क्योंकि काफ़ी इन्फॉर्मेटिव चैनल है फ्रेंड्स। मैं मिलूंगी आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।